अब कहे मुताबिक मुझे कंडक्टर ने इस गाव में तो उतार दिया लेकिन मुझे इस गाव का नाम तक पता नहीं है तो फिर मैं एक ट्रैवलर की तरह निकल पढ़ता हूँ इस गाव को देखने अब आगे बढ़ते ही एकदम से शांती मैसे सुने लगती है जैसे मानों मैं कहीं स्वर्ग में चल रहा हूँ और तभी मुझे ये अंकल ची दिख जाते है जो फिशिंग तो कर रहे थे लेकिन उनको कोई फिश भावी नहीं दे रही थी मतलब कि उनको कोई फिश मेली नहीं रही थी फिर थोड़े कदम और आगे बढ़ते ही मुझे नारिल दिख जाता है अब दिल तो था उसे हाथों से ही तोड़ दू लेकिन किसी ने देख लिया तो प्रॉब्लम हो जाएगा ये सोचकर मैं आगे बढ़ जाता हूँ फिर इस गाव को अच्छे से देखने के बाद मैं सोचता हूँ कि यहां से आप निकलते हैं और तभी मुझे ये दिखता है अब ये सब देखने के बाद मेरा मन तो बहुत जादा खुश हो रहा था कि इस 100 days trip में और क्या-क्या देखने मिलेगा लेकिन सच मैं ये एलेपी का experience भहत ही जादा amazing था